श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, बहुत खास होता है श्रावण का महीना और श्रावण मास में किसी भी दिन आप भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए अपने घर में कुछ ऐसी वस्तुएं जरूर ले आएं जो भगवान भोलेनाथ को प्रिय हैं। आज हम आपको श्रावण मास का शुभारंभ कब होने जा रहा है और श्रावण मास में क्या-क्या खरीदारी करनी चाहिए, श्रावण मास में क्या चीज़ें ऐसी खरीदें जिससे कि भगवान भोलेनाथ प्रसन्न हो जाएं, आप ज़रूर अपने घर में लाएं। आपके घर में इन चीज़ों का रखना भी शुभ होता है, दान पुण्य करना भी बहुत शुभ माना जाता है। यदि आपके घर में कोई प्रकार की समस्या चल रही है तो आप इन चीज़ों को अपने घर ज़रूर लेकर के आएँ। श्रावण का शुभारंभ के साथ ही भोलेनाथ को मनाने का प्रयास भी प्रारंभ हो जाता है और इस वर्ष श्रावण मास 14 जुलाई से प्रारंभ हो रहा है और पूरे श्रावण के मास में अगर आप व्रत नहीं कर सकते, उपवास नहीं रख सकते या फिर भगवान भोलेनाथ के मंदिर नहीं जा पा रहे हैं तो आप मात्र इन चीज़ों की खरीदारी करके अपने घर में स्थापित जरूर कर लें। भगवान भोलेनाथ अति प्रसन्न हो जाएंगे। अब आपको बता देते हैं कि कोई इन 10 चीज़ों में से एक सामग्री आपको ले लेनी है। जैसे कि पहली सामग्री है त्रिशूल। त्रिशूल भगवान शिव के हाथों में हमेशा होता है। यह तीन देव यानी तीन लोकों का प्रतीक माना गया है, ब्रह्मा, विष्णु और महेश। मास में, सावन के महीने में अगर आप चांदी का त्रिशूल छोटा सा भी ले लेते हैं तो यह वर्ष भर आपको विपदाओं से बता, बचा कर रखते हैं और साथ ही आपके घर में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े, क्लेश और सभी ऐसी दुष्प्रभावों से बचा कर रखता है। बस आपको मात्र चांदी का छोटा सा त्रिशूल ले लेना है और उसकी पूजा करके अपने मंदिर में स्थापित कर देना है। रुद्राक्ष तो आप जानते ही हैं, रुद्राक्ष कितना शक्तिशाली होता है, इसका वर्णन करना असंभव है। रुद्राक्ष सुख, समृद्धि और सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है और यह बहुत ही पवित्र माना गया है। असली रुद्राक्ष को घर में जरूर लेकर आएं, फिर भी घर में रखना रुद्राक्ष बहुत ही शुभ फल देता है। यदि कोई बीमार है तो उसे रुद्राक्ष का जल पिला दें, रुद्राक्ष से भगवान शिव का जल अभिषेक करें और रुद्राक्ष आपके घर में है तो सुख, समृद्धि और लक्ष्मी आपके घर से कभी नहीं जाती, हमेशा घर में आती नजर आती है। अगला है डमरू। यह शिव का पवित्र वाद्य यंत्र है। इसकी पवित्र ध्वनि से आसपास के समस्त नकारात्मक ऊर्जाएं और नकारात्मक शक्तियां दूर भाग जाती हैं। आरोग्य के लिए डमरू को अपने घर में जरूर लेकर आएं और पूजा करते समय सावन माह में प्रत्येक दिन डमरू का नाद अपने घर में जरूर करें। सुबह शाम ना कर सके तो बस एक बार डमरू दिन भर में कभी भी आप बजा लें। आरती के समय अगर संभव हो सके तो थोड़ा सा 2 मिनट के लिए डमरू अपने घर में जरूर बजाएं और सावन में किसी भी एक दिन आप बजा सकते हैं। इसे खरीद जरूर ले आएं, आपके घर में सुख सौभाग्य बना रहेगा, नकारात्मक ऊर्जा हमेशा के लिए दूर हो जाएगी।
अगला है जल का पात्र। जल का पात्र बहुत ही शुभ माना गया है, जिसमें होता है तांबे का कलश या फिर गौमुखी जो होती है, जिससे कि भगवान शिव को अभिषेक किया जाता है, या फिर तांबे का लोटा ले आएं। चांदी तांबे के जो भी पीतल के बर्तन होते हैं जिससे भगवान शिव का अभिषेक किया जाता है। शुभ स्वच्छ निर्मल जल से प्रतिदिन भगवान शिव का अगर अभिषेक किया जाए नए पात्र से तो बहुत ही शुभ माना गया है। और वह पात्र आप अपने घर में हमेशा स्थापित करके रखें। हमेशा उस जल में एक लोटा जल या किसी भी बर्तन जो भी आप खरीद रहे हैं, चांदी सोने या फिर पीतल तांबा जैसी भी आपकी स्वेच्छा है, उसमें जल भरकर अवश्य रखें। पूरे सावन भर उस जल को आप अपने घर में सभी दूर छिड़काव करके पी भी सकते हैं। अगला है सर्प। भगवान शिव के गले में सर्प राज हमेशा विराजमान रहते हैं। अतः सावन के प्रत्येक दिन आप नाग नागिन के जोड़े को अपने घर में स्थापित करके रखें। नाग नागिन का जोड़ा आप चांदी का बनवा सकते हैं, बहुत ही सस्ता बनता है। नॉर्मली चांदी के नाग नागिन का जोड़ा घर में रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे आपके पितृदोष भी दूर हो जाते हैं, काल सर्प रोग दूर हो जाते हैं, काल सर्प दोष आपके घर में कभी भी नहीं लगता है। तो नाग नागिन का जोड़ा अगर आप घर में नहीं रखना चाहें तो उसे आप सावन के महीने में भगवान शिव के मंदिर में दान भी कर सकते हैं। आपकी जैसी स्वेच्छा हो, पर सांप का जोड़ा अगर नाग नागिन का जोड़ा आप खरीदते हैं तो बहुत ही शुभ माना जाता है। अगला है चांदी की डिबिया में भस्म रखना। अगर आपको हो जाए तो असली भस्म कहीं से मिल जाए तो आप चांदी की डिबिया खरीद कर लाएं और उसमें आप भस्म रखें और प्रतिदिन सावन के दिनों में आप भोलेनाथ की पूजा करते समय शिव जी को उस नई चांदी की डिबिया में से भस्म निकाल करके जरूर अर्पित करें। इससे आपकी बरकत बढ़ती है और आपके घर में धन दान की कभी कमी नहीं होती। अगला है चांदी का कड़ा। भगवान शिव के पैरों में चांदी का कड़ा हमेशा धारण किए हुए होते हैं, देखा ही होगा आपने। सावन के महीने में आप चांदी का कड़ा किसी भी तीर्थ स्थान से या फिर कहीं से भी चांदी का ना हो सके तो पीतल तांबे का कड़ा आप अपने घर में जरूर लेकर आएं और उसे भगवान शिव के चरणों में रखकर अपने हाथों में धारण करें। उस कड़े को आप हमेशा पहने रहें। श्रावण के मास में अगर आप यह खरीदारी करते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ होता है, आपको कोई बीमारी नहीं होती है और उससे आपकी हमेशा रक्षा सूत्र से आप बंध जाते हैं, आपको कभी भी कोई मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ता है। अगला है चांदी का चंद्र या मोती। चांदी का मोती या फिर चांदी का चांद बना हुआ होता है, वह आप लेकर के आए। भगवान को आपने भगवान शिव के मस्तक पर अधिकतर देखा होगा, चंद्रमा हमेशा विराजमान रहता है और सावन के माह में किसी भी दिन आप चंद्रदेव को लाकर पूजन में रखें और संभव हो सके तो सच्चा मोती भी जरूर लेकर के आएँ और मोती, सच्चा मोती की विधिवत पूजा करके आप अपने घर में रख सकते हैं। इससे आपके ग्रह दोष भी शांत हो जाते हैं और चंद्र ग्रह की घर में रखने से शांति हो जाती है, साथ ही मन में भी मजबूती आती है। जिस भी कार्य क्षेत्र में आप आगे बढ़ना चाहते हैं उसमें आपको सफलता मिलती है। अगला है चांदी के बिल्व पत्र। चांदी की बिल्व पत्र आप अपने घर में जरूर रखें। यदि हो सके तो छोटी सी चांदी की एक बिल्वपत्र आप किसी भी शिव मंदिर में दान कर सकते हैं। सावन के महीने में यदि आप बेलपत्र चांदी की भगवान भोलेनाथ पर अर्पित करते हैं, प्रतिदिन उसी बेलपत्र को धो करके भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर अर्पित करते हैं, तो आपके समस्त करोड़ों पापों का नाश हो जाता है और घर में शुभ कार्यों का संयोग बनता है। आपको बता दें कि इससे अखंड सौभाग्य की भी प्राप्ति होती है। यदि आप संभव हो सके तो एक चांदी का पतला सा बहुत ही सस्ता मिलता है, एक बेलपत्र जरूर खरीद कर लाएं और अपने घर में रखें। आप चाहें तो मंदिर में भी दान कर सकते हैं। दर्शकों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा फैमिली दोस्तों में। सावन माह में बहुत सी जानकारी हमने और वीडियो के द्वारा प्रदान की है, आप उन उपायों को भी अवश्य कर लीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।